बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका सामाजिक विज्ञान कक्षा आठवीं के लिए लेके आए हैं और इस पुस्तक को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा वर्ष 2023-24 के लिए बनाया गया है। और हम आज आपको सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत जो आपका भाग तीन है, सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन का अध्याय सात बताएंगे। इसके पहले के वीडियो में अध्याय छः तक बता चुके हैं, भूगोल और इतिहास के कंप्लीट कर दिए हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। चलिए देखते हैं अब हम अध्याय सात। अध्याय सात क्या है? जन सुविधाएं। इसका प्रश्न नंबर एक है, हमारे देश की जनता को सर्वाधिक आय प्राप्त होती है। ए नंबर आयकर से, बी नंबर सीमा शुल्क से, सी नंबर निगम कर से और डी नंबर केंद्रीय उत्पाद शुल्क से। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका सी नंबर निगम कर से। कहाँ से प्राप्त होती है? निगम कर से। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टू, पोतो एलेग्रे में शिशु मृत्यु दर क्यों कम है? क्या कह रहा है? पोतो एलेग्रे में शिशु मृत्यु दर क्यों कम है? ए नंबर जल सुविधा प्राप्त नहीं है, बी नंबर यहाँ जल सुविधा में निजी भागीदारी है, सी नंबर यहाँ पर पर्यावरण अच्छा है और डी नंबर यहाँ पर स्वच्छ जल सस्ता व सुलभ है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा इसका डी नंबर का ऑप्शन सही होगा, यहाँ पर जल सस्ता व सुलभ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है? जन साधारण को जन सुविधाएं मुहैया कराने का प्रमुख दायित्व है। ए नंबर सरकार का, बी नंबर जन सामान्य का, सी नंबर उद्योगपतियों का और डी नंबर विद्वानों का। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ए नंबर सरकार का। क्या आ जाएगा इसका सही आंसर? ए नंबर सरकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट में नहीं दर्शाया जाता है। ए नंबर आगामी वर्ष की विकास योजना, बी नंबर पिछले वर्ष का वित्तीय ब्यौरा, सी नंबर आयकर के प्रावधान और डी नंबर आगामी चुनाव की योजना। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर आगामी चुनाव की योजना, इसे बजट में नहीं दर्शाया जाता। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत पानी को जीवन का अधिकार मानने का क्या आशा है? तो इसका उत्तर है, इसका आशा है कि अमीर गरीब हर व्यक्ति का यह अधिकार है कि उसे सस्ती कीमत पर दैनिक जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में पर्याप्त मात्रा में पानी मिले। तो इस प्रकार बच्चों आपका ये प्रश्न नंबर पाँच यहाँ कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर छः, मैलापुर में लोग बोरवेल के पानी का उपयोग पीने के लिए क्यों नहीं करते हैं? तो इसका उत्तर देखिए, मैलापुर में लोग बोरवेल के पानी का उपयोग पीने के लिए इसलिए नहीं करते क्योंकि वहाँ का पानी वहाँ का पानी कैसा है? खारा है। तो इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर छः कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात क्या कह रहा है? दूषित पानी से होने वाली किन्हीं तीन बीमारियों के नाम बताइए।
उत्तर देखिए इसका, दूषित पानी से होने वाली पांच बीमारियां, नंबर एक दस्त, नंबर दो पेचिश, नंबर तीन हैजा, नंबर चार डायरिया और नंबर पाँच मलेरिया। ये क्या हो गई, पांच बीमारियां बताए, यहाँ तीन बीमारियां पूछा हमने, पांच बता दी हैं। दूषित पानी से होने वाली तीन बीमारियां कौन सी हो गई, दस्त, पेचिश, हैजा, डायरिया, मलेरिया। ये किसके कारण होते हैं, दूषित पानी से होने वाली बीमारियां हैं। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ, केंद्रीय सरकार द्वारा किए जाने वाले व्यय का सबसे अधिक हिस्सा कहाँ व्यय होता है? तो उत्तर देखिए इसका, केंद्रीय सरकार द्वारा किए जाने वाले व्यय का सबसे अधिक हिस्सा ब्याज अदायगी में पर व्यय होता है। क्या हो जाएगा इसका उत्तर, केंद्रीय सरकार द्वारा किए जाने वाले व्यय का सबसे अधिक हिस्सा ब्याज अदायगी पर व्यय होगा होता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर आठ कंप्लीट। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर नौ, जलापूर्ति की कमी का बोझ ज़्यादातर गरीबों पर पड़ता है, समझाइए। प्रश्न क्या है, जलापूर्ति की कमी का बोझ ज़्यादातर गरीबों पर पड़ता है, समझाइए। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर। जलापूर्ति में कमी का बोझ ज़्यादातर गरीबों पर पड़ता है क्योंकि जब मध्यम वर्ग के लोगों के सामने पानी की किल्लत पैदा हो जाती है तो वे बोरवेल खोदकर, टैंकरों से पानी खरीदकर या बोतल बंद पानी खरीदकर अपना काम चला लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो जल जल की कमी जो होती है उसका बोझ सबसे अधिक गरीबों पर इसलिए पड़ता है क्योंकि जो मध्यम वर्ग है या अमीर वर्ग है वो क्या करते हैं, बोरवेल खुदवा लेते हैं, टैंकरों से पानी बुला लेते हैं या बोतल बंद पानी पीकर अपना काम चला लेते हैं, लेकिन गरीब वर्ग नहीं कर पाता। इसलिए इसका जो बोझ है जलापूर्ति का किस पे पड़ता है, गरीबों पे। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, आपके शहर में उपलब्ध किन्हीं पांच जन सुविधाओं के नाम बताइए। उत्तर देखिए, पांच जन सुविधाएं कौन कौन सी हैं जो आपके क्षेत्र में, आपके गांव में या आपके आसपास जो उपलब्ध पांच जन जन सुविधाएं जो हमको सरकार द्वारा सुविधाएं दी जाती हैं उनके नाम लिखना है यहाँ पे। हमने आपको बताया यहाँ पे, नंबर एक बिजली, नंबर दो सार्वजनिक परिवहन, नंबर तीन विद्यालय, नंबर चार स्वास्थ्य, नंबर पाँच स्वच्छता। तो इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दस का उत्तर यहाँ कंप्लीट होता है। इसका नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह, निजी कंपनी जन सुविधा के कामों में रुचि क्यों नहीं लेती है? तो उत्तर देखिए, निजी कंपनी जन सुविधाओं के कामों में रुचि इसलिए नहीं लेती क्योंकि ज़्यादातर जन सुविधाओं में मुनाफे की गुंजाइश नहीं होती, जबकि निजी कंपनियां मुनाफे के लिए चलती हैं। देखिए प्रश्न क्या था, निजी कंपनी जन सुविधा के कामों में रुचि क्यों नहीं लेती है? तो उत्तर क्या होगा, निजी कंपनी जन सुविधा के कामों में रुचि इसलिए नहीं इसलिए नहीं लेती है क्योंकि ज़्यादातर जन सुविधाओं में मुनाफे की गुंजाइश नहीं होती, जबकि निजी कंपनियां मुनाफे के लिए चलती हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर बारह, केंद्र सरकार की आय के स्रोत कौन कौन से हैं? उत्तर देखिए, केंद्र सरकार के आय के स्रोत एक नंबर एक आयकर, नंबर दो निगम कर, नंबर तीन उधार और देयताएं और नंबर चार सीमा शुल्क। यह है केंद्र सरकार की आय के स्रोत।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह, कोई एक उदाहरण देकर समझाइए कि जलपूर्ति की जिम्मेदारी निजी कंपनी को नहीं दिया जाना चाहिए। उत्तर देखिए इसे, जहां जलापूर्ति की जिम्मेदारी निजी कंपनी को सौंपी गई, ऐसे कुछ मामलों में पानी की कीमत में भारी इजाफा हुआ। इस कारण वहां बहुत सारे लोगों के लिए पानी का खर्चा उठाना संभव नहीं हो पाया। उदाहरण के लिए बोलीविया आदि में। तो इस प्रकार बच्चों आप प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह में क्या कहा है, पता लगाइए कि आपके घर में कौन कौन सी जन सुविधाएं मिल रही हैं। जो हमारे घर में कौन कौन सी जन सुविधाएं मिल रही हैं, क्या इन जन सुविधाओं में कोई सुधार की आवश्यकता है। तो देखिए हमें प्राप्त जन सुविधाएं लिख दीजिए यहाँ पे, और इसमें क्या उसमें सुधार की आवश्यकता है तो वो लिख दीजिएगा। जैसे प्राप्त जन सुविधाएं क्या हैं, पेयजल व्यवस्था, इसमें सुधार की आवश्यकता है क्या, नहीं। फिर उसके बाद सेकंड है आवास, इसमें सुधार की आवश्यकता है क्या, नहीं। फिर संचार के साधन, इसमें भी सुधार की आवश्यकता नहीं है, और शिक्षा में भी नहीं है। सुलभ शौचालय और बिजली आपूर्ति, इनमें सुधार की आवश्यकता है। तो इस प्रकार आप प्रश्न नंबर चौदह का उत्तर लिख सकते हैं। इस प्रकार बच्चों यहाँ पे आपका ये जो अध्याय था जन सुविधा वाला ये समाप्त होता है। इसके प्रश्नोत्तर आपको बताइए अच्छे लगे हो तो आप हमारे चैनल ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।